सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल jai Hind पर। आज मैं ashish Keshari आप लोगों को Daily Gk में से टॉप मोस्ट हिस्ट्री के क्वेश्चन को बताऊंगा, जो कि ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम, जी हाँ दोस्तों, ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बताता हूँ कि इसका pdf का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर दिया जाएगा, जहाँ से आप इसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का वीडियो। आज का वीडियो का हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन विदेशी यात्री सबसे पहले भारत आया था? Which of the following foreign travellers first came to India? Their options are option A Hiuen Tsang, option B Megasthenes, option C Fahien या option D none of this, अर्थात इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपको बताया थे कि निम्न में से अर्थात ऑप्शन ए बी सी में से सबसे पहले भारत आया था वह था आपका ऑप्शन नंबर बी मेगस्थनीज। जी हाँ दोस्तों, मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के समय काल में, चंद्रगुप्त मौर्य के समय काल में, जी हाँ दोस्तों, चंद्रगुप्त मौर्य के समय काल में सिकंदर का सेनापति जो थे सेल्यूकस निकेटर के उसके राजदूत बनकर मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पर भारत में प्रथम विदेशी यात्री थे। और आपका पहला ऑप्शन है हेनसाग। जी हाँ दोस्तों, हेनसाग जो है वह वो भी भारत आए थे, वह भी विदेशी यात्री थे, वह आए थे आपके हर्षवर्धन के टाइम पे। जी हाँ दोस्तों, हर्षवर्धन के टाइम में हेनसाग भारत आए थे। अब तीसरा नंबर ऑप्शन है आपका फाहियान। जी हाँ दोस्तों, फाहियान, तो यह फाहियान जो आए थे वह थे आपके चंद्रगुप्त सेकंड। जी हाँ दोस्तों, चंद्रगुप्त सेकंड के टाइम में फाहियान भारत आए थे। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाता है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर बी मेगस्थनीज। जी हाँ दोस्तों, मेगस्थनीज जो विदेशी यात्री है सबसे पहले भारत आए थे, वो भी किसके शासनकाल में? चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में। किसके राजदूत बनकर? सिकंदर के सेनापति सेल्यूकस निकोटर के राजदूत बनकर। इसी के साथ बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी करने वाला निम्नलिखित में से कौन था? Who among the following was the first to issue gold coins in India? Their options are option A Maurya, option B Kushan, option C Indo Greek या ऑप्शन डी गुप्त। तो दोस्तों आपको बताया था कि भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी करने वाला जो था वह था आपका option number C Indo Greek. जी हाँ दोस्तों, इंडो ग्रीक के द्वारा भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी किया गया। तो आपको पहले बताते हैं कि सर्वप्रथम फर्स्ट सोने के सिक्का किसके द्वारा जारी किया गया, तो वह था इंडो ग्रीक के द्वारा। अच्छा, दूसरा है जो प्योर गोल्ड। जी हाँ दोस्तों, प्योर गोल्ड मतलब प्योर सोना सिक्का जो प्रचलित हुआ था वह हुआ था कुषाणों। जी हाँ दोस्तों, कुषाणों के द्वारा प्योर गोल्ड सोने के सिक्का जारी किया गया था। इसी के साथ बढ़ते हैं हम लोग दोस्तों अगले क्वेश्चन तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है।
बिंबिसार किस वंश का शासक था? जी हाँ दोस्तों, which dynasty was the ruler of Bimbisara? Their options are option A Haryanka वंश अर्थात green dynasty, option B Maurya वंश अर्थात Maurya dynasty, option C Shunga वंश, ऑप्शन डी नंद वंश। तो दोस्तों बताया था कि बिंबिसारा यह किस वंश का शासक था? तो यह शासक था दोस्तों आपका हर्यक वंश। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। जो यहाँ दोस्तों बिंबिसारा जो था वह हर्यक वंश का शासक या शासक था। इसी के साथ बढ़ते हम अगले क्वेश्चन तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, तराइन का द्वितीय युद्ध में किसने किसको हराया था? जी हाँ दोस्तों, who was defeated in the second battle of Tarain? Their options are option A Prithviraj ने मोहम्मद गौरी को हराया था, option B Mohammad Ghazni defeated Prithviraj अर्थात मोहम्मद गजनी ने पृथ्वीराज को हराया था, ऑप्शन सी पृथ्वीराज ने मोहम्मद गजनी को हराया था, या ऑप्शन डी मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज को हराया था। तो दोस्तों आपको बताए थे कि पहला कि तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ था। तो पहले आपको सीरिया सीरीज बाई आते हैं। तराइन का पहला जो युद्ध हुआ था वह युद्ध हुआ था दोस्तों आपका, वह हुआ था आपका तराइन का पहला युद्ध हुआ था आपका ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, दूसरा हुआ था ग्यारह सौ बिरानवे ईस्वी में और तीसरा हुआ था बारह सौ पंद्रह ईस्वी में। तो आपको बताया थे दोस्तों जो एक पहला तराइन का युद्ध हुआ था वह युद्ध हुआ था मोहम्मद गौरी। जी हाँ दोस्तों, मोहम्मद गौरी वर्सेस पृथ्वीराज चौहान। जी हाँ दोस्तों, पहला जो तराइन का युद्ध हुआ था वह युद्ध हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में, वो भी किसके किसके बीच? मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच, जिसमें पृथ्वीराज की विजय हुई थी, पृथ्वीराज चौहान की विजय हुई थी। दूसरा जो तराइन का युद्ध हुआ था वह भी मोहम्मद गौरी पुनः पृथ्वीराज चौहान के बीच हुई थी। जी हाँ दोस्तों, दूसरा अर्थात ग्यारह सौ बिरानवे में जो तराइन का युद्ध हुआ था वह किसके किसके बीच हुआ था? मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच। इसमें जो विजय हुआ था वह था आपका मोहम्मद गौरी। जी हाँ दोस्तों, मोहम्मद गौरी को ग्यारह सौ बिरानवे का होने मतलब द्वितीय तराइन के युद्ध में विजय प्राप्त हुई। तथा अब तीसरा तराइन के युद्ध में आते हैं जो कि हुआ था इल्तुतमिश। जी हाँ दोस्त, इल्तुतमिश, इल्तुतमिश और यालदौज के बीच। जी हाँ दोस्त, इल्तुतमिश और यालदौज के बीच तीसरा तीसरा बारह सौ पंद्रह ईस्वी में तराइन का युद्ध हुआ और इसमें जो जीता वह था आपका इल्तुतमिश। जी हाँ दोस्तों, इल्तुतमिश तराइन के तीसरे युद्ध अर्थात बारह सौ पंद्रह में हुए तराइन के तीसरे युद्ध का विजेता घोषित किया गया। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दोस्त पूछा गया है कि तराइन के द्वितीय युद्ध अर्थात ग्यारह सौ बिरानवे में तराइन के जो युद्ध हुआ था उसमें कौन जीता था। तो आपको बता चुका है दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाता है कि मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज को हराया था। जी हाँ दोस्तों, तराइन के द्वितीय युद्ध में अर्थात कब हुआ था आपको बता दिए कि तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था, वह हुआ था ग्यारह सौ बिरानवे ईस्वी में। वह किसके किसके बीच? मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच। तो मोहम्मद गौरी उस तराइन के द्वितीय युद्ध में विजय हुआ था, तो इसलिए इसको करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन का option number D, Mohammad Ghori ने पृथ्वीराज चौहान को हराया था, अर्थात मोहम्मद गौरी डिफीटेड पृथ्वीराज। और इसी के साथ बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, खजुराहो मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? Who build the Khajuraho temple? There option are option A Holkar के द्वारा, ऑप्शन बी सिंधिया के द्वारा, ऑप्शन सी बुंदेला राजपूत के द्वारा या ऑप्शन डी चंदेल राजपूत के द्वारा। दोस्तों आपको बताया था कि खजुराहो टेम्पल जो बनाया था वह बनाया गया था आपके ऑप्शन नंबर डी चंदेल राजपूतों के द्वारा। वो भी कब? वह बनाया गया था नौ सौ से ग्यारह सौ तीस ईसा पूर्व के, यह बनाया गया था नौ सौ से ग्यारह सौ तीस ईसा पूर्व के मध्य में। और यह वर्तमान में खजुराहो टेम्पल जो मौजूद है वह मौजूद है आपका मध्य प्रदेश में। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश में अर्थात एमपी में फिलहाल खजुराहो टेम्पल मौजूद है। तो दोस्तों इसी के साथ बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, कादम्बरी के लेखक कौन थे? जी हाँ दोस्तों, who was the author of Kadambari? There option are option A Banabhatta, option B Kautilya, option C Bhaskar Vardhan या ऑप्शन डी बिंदुसारा। तो दोस्तों आपको बताते हैं कि बाणभट्ट जो है वह कादम्बरी के लेखक अर्थात ऑथर है। और ये बाणभट्ट किसके शासनकाल के कवि थे? वो थे आपके हर्षवर्धन। जी हाँ दोस्तों, हर्षवर्धन, राजा हर्षवर्धन के शासनकाल के कवि जो थे वो थे बाणभट्ट। इसी के साथ बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? The term Satyameva Jayate is taken from which Upanishad? There option are option A Akshi Upanishad, option B Mundaka Upanishad, option C Garbha Upanishad या option D none of this, अर्थात इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपको बता देते हैं कि सत्यमेव जयते जो है वह टर्म लिया गया है वह आपका option number B Mundaka Upanishad से। जी हाँ दोस्तों, मुंडक उपनिषद से सत्यमेव जयते शब्द लिया गया है। इसी के साथ बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, कांसे की नृत्य करती हुई कन्या कहाँ से प्राप्त हुआ? जी हाँ दोस्तों, where is the Kanya performing in bronze dance derived from? There option are option A Mesopotamia का सभ्यता, civilization of Mesopotamia, option B Sindhu घाटी सभ्यता, Indus valley civilization, option C Persian सभ्यता या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों आपको बताया थे कि कांसे के नृत्य करती हुई कन्या जो प्राप्त हुई थी वह था आपका ऑप्शन नंबर बी सिंधु घाटी सभ्यता के। जी हाँ दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता से। और सिंधु घाटी सभ्यता के किस जगह से कहाँ से प्राप्त हुई थी? तो यह सभ्यता प्राप्त, यह जो कांसे की जो नृत्य करती हुई कन्या प्राप्त हुई थी वह प्राप्त हुई थी दोस्तों आपका सिंधु घाटी सभ्यता के हड़प्पा। जी हाँ दोस्तों, हड़प्पा सिविलाइजेशन के।
हड़प्पा सिविलाइजेशन के मोहनजोदाड़ो शहर। जी हाँ दोस्तों, मोहनजोदाड़ो आपने नाम सुना ही होगा, मोहनजोदाड़ो शहर से यह कांसे की नृत्य करती हुई कन्या प्राप्त हुई थी। अब आपको बताया थे कि जो मोहनजोदाड़ो शहर है वह किस नदी के किनारे विकसित है, तो यह विकसित हुई थी उस टाइम सिंधु नदी के किनारे। जी हाँ दोस्तों, सिंधु नदी के किनारे मोहनजोदाड़ो शहर विकसित हुआ था और यहीं से कांसे की नृत्य करती हुई कन्या प्राप्त हुई थी। तो दोस्तों इसी के साथ बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, इल्तुतमिश ने कहाँ से शिक्षा केंद्र स्थापित किया था? जी हाँ दोस्तों, where did Iltutmish established a centre of education. जी हाँ दोस्तों, इल्तुतमिश ने कहाँ शिक्षा का केंद्र स्थापित किया था? आपके ऑप्शन से ऑप्शन ए मुल्तान में, ऑप्शन बी कोलकाता में, ऑप्शन सी अलवर में या ऑप्शन डी दिल्ली में। तो दोस्तों आपको बताते हैं कि जो इल्तुतमिश था वह शिक्षा संस्थान जो था, शिक्षा केंद्र स्थापित किया था, वह किया था आपका ऑप्शन नंबर डी दिल्ली में। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली में इल्तुतमिश ने शिक्षा का केंद्र स्थापित किया था। अब इल्तुतमिश से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आपको बताता हूँ जो कि एग्जाम में पूछा जाता है। तो आपको बताता हूँ कि इल्तुतमिश जो शासन करता था वह था आपका गुलाम वंश। जी हाँ दोस्तों, गुलाम वंश का शासक था कौन? इल्तुतमिश। इल्तुतमिश किस वंश का शासक था? तो वह था स्लेव डायनेस्टी अर्थात गुलाम वंश का। वो भी उसका शासनकाल कब से कब तक वो था? तो उसका शासनकाल था 1211 से लेकर 1236 ईस्वी के बीच में। जी हाँ दोस्तों, इल्तुतमिश का शासनकाल था वह था 1211 से लेकर 1236 ईस्वी तक। तथा इससे रिलेटेड और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताता हूँ कि इल्तुतमिश ने ही कुतुब मीनार, जी हाँ दोस्तों, इल्तुतमिश ने ही कुतुब मीनार का निर्माण पूरा करवाया था। जी हाँ दोस्तों, इल्तुतमिश ने ही पूरा कुतुब मीनार का निर्माण पूरा करवाया था। इसी के साथ बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, अशोक के शिलालेखों में कौन सी लिपि का प्रयोग किया गया है? जी हाँ दोस्तों, अशोक के शिलालेखों में कौन सी लिपि का प्रयोग किया गया है? Which script is used in Ashoka's inscription? Their options are option A Brahmi लिपि, ऑप्शन बी देवनागरी लिपि, ऑप्शन सी गुरुमुखी लिपि या ऑप्शन डी संस्कृति लिपि। दोस्तों आपको बताते हैं कि अशोक के शिलालेख में जो लिपि का प्रयोग किया गया है वह है आपका ऑप्शन नंबर ए ब्राह्मी लिपि। जी हाँ दोस्तों, ब्राह्मी लिपि, ब्राह्मी लिपि अशोक के शिलालेखों में लिपि का प्रयोग किया गया है, तो वो है ब्राह्मी लिपि। तो आपको बताया था कि ब्राह्मी लिपि जो अशोक के शिलालेख में प्रयोग किया गया है उसके भाषा जो लिखा गया है, जी हाँ दोस्तों लैंग्वेज, वह लिखा गया था मगधी। जी हाँ दोस्तों, मगधी भाषा में यह लिपि जो लिखी गई है यह है मगधी भाषा में। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं। पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा किसी प्लेटफॉर्म में व्हाट्सअप फेसबुक कहीं भी हो शेयर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करते ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि वीडियो से रिलेटेड आपको नए नोटिफिकेशन निरंतर मिलता रहे। इसी के साथ मैं अपना वीडियो समाप्त करता हूँ। jai Hind, धन्यवाद।